कि अपने यूटूब चैनल के उपर सो गाइस जैसे कि आप सभी को पता है हमने रिजनिंग का स्लेबर शुरू किया हुआ है तो आज हमारी रिजनिंग में पहला टॉपिक हमने शुरू किया है दैट इस कोडी डिकोडिंग और आज हमारी क्लास नंबर फोर रहने वाली इसके उपर पीछे हमने इसके तीन लेक्चर पढ़ ली हूए जिसमें हमने type 1 type 2 alphavetics के हमने अच्छी तरह से कर लिया है जिसमें मैं आपको बताया कि questions किस तरह से बन सकते हैं किस-किस types में आ सकते है alphavetics साधी साथ आपको basic थोड़ा सा इसका strong किया था क्यूंकि reasoning तो है एक ऐसा chapter जिसमें आप अपना base strong करो questions निकलने किस तरह से हैं और उसके बाद practice के उपर अपना द्यान दो जैसे जैसे आपकी questions की practice करते जाओगे आपको पता चलता जाएगा कि questions किस तरह से आपके बनते हैं आज हम type 3 के उपर question करेंगे जो मैंने आपको बताया था कि type 3 में कैसे questions रहते हैं जिसमें आप इस तरह से लगा सकते हो कि alphabetic letters को ही आगे पिछे उसकी numbering को plus करके minus करके या फिर उनके opposites करके कुछ ना कुछ logic rule लगा कि उनके questions को किया जाता है for example question बताता हूं question number one आज का जैसे यहां पे लिखा हूँ है tube is equals to tube is equals to x y f or i then light will be कि बताओ in a certain language questions आपका पूरा same-to-same रहे गए जैसे हमने पहली वीडियो में पहले question में रहा था कि in a certain language the word tube is written as x y f i then in that language the word light is written as will be written as कि कि language में अगर tube का code x y f i तो बताओ उसी language में light का code क्या रहेगा ठीक है तो आपको type one में मैंने आपको क्या करवाय था कि type one में जो ट्यूब है इसी की letters को replace करके उनकी position को change करके किया होगा एक तो यह बता दिया दूसरा मैंने बताया आपको कि यह जो पूछ है लाइट ओ उपर में से ही निकले है जो हमने पिछली वीडियो में किया दो टाइप होगे आज हमारा type क्या है कि यह जो आपको दियो है इन में कुछ logic लगा के मलकि अगर देख लिए आपने दो नो टाइप नहीं है तो आप में तीसरे यह कि आपको किया होगा कुछ numbers को minus किया होगा देन उसके बाद आपको यह question डाला होगा ठीक है तो इसी के type के थे question करने का best तरीका बताऊंगा हर एक question आपने वैसे ही करना है वैसे सबसे पहले तो आपका mind ही रहना चाहिए कि मैं इसको बीना pen and paper के कैसे करूं आपने number देखे आपको numbering जाद है numbering लगा के दिमाग में गुमाओ question आपसे निकल जाएगा जैसे आप numbering लगाओगे numbering से आप बिना pen and paper के देखके questions को कर सकोगे जैसे मैं आपको अभी करके बताऊंगा दूसरा आप क्या करोगे जब अगर वैसे ना निकल पाए तो फिर आपने क्या करना है जो words दिये हूं है उंको लिखना है उपर निचे पहले भी बताया हुआ है किस तरह से करना है जो words दिये हूं है उपर निचे then उसके बाद आपने लगानी है numbering numbering से आपके 100% questions वहां को निकलते है 100% questions आपके जो है वो numbering से निकल जाते है इसलिए पहले तो आपका यह क्या रहना चाहिए कि आप अपने माइंड में सोच के क्या आप उस को दस सेकंड के अंदर-अंदर कर सकते हो अगर तो कर सकते हो तो फिर तो आप सोचो उसको करो अगर वहाँ पर question आपका नहीं निकला फिर आप numbering लगाओ numbering से 100% आपको question निकलेगा अब यहाँ पर देखो पहले दो में इसको सोचेंगे सोचना किस तरह से है यहाँ पर लिखा हुआ है T U B E मैंने देखा T का X मना हुआ है T की numbering के है 20 और X के है 24 है ना उसके बाद 20 और 24 फोर का gap आ रहा है उसके बाद देखा U और Y U की numbering है 21 और Y की numbering है 25 पहले दो लैटर से ही मुझे पूरा इसकी logic पता चल गया कि प्लस 4 तो हो रही है पहले दो में अगर ऐसा आ रहा तो बाकी वाले भी सबाब देखो तो सेम पता चल जाएगा फिर आपने क्या है लाइट को देखा इसके भी सारे में प्लस 4 फोर आएगा तो फिर आपको पता चल गया तो आप सीधा से इसको बना सकते ह जैसे पहले आपने देखा L 12 पे है 12 और 4 कितनों के 16 16 पे आता है P उसके बाद आई आता है 9 पे 9 और 4 कितनों 13 13 पे आता है L आप option में चेक करो यहां पे P और L पहले देख रहा है आपको वह answer हो जागा आगे कुछ करने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी यह तो था आपका ब न्बरिंग लगा हो 20 फिर उसके बाद 21 कि 2 और यह 5 इसके नंबर आगे 24 इसकी 25 और 9 अब देखो 20 और 4 24 प्लस 4 हो रहा है 21 और 4 25 फ्लस 4 हो रहा है 2 और 4 6 प्लस 4 और पाँच और चार प्लस पाँच और चार कि तनों कि 9 ठेक है यहां पर आपको क्या पता चल गया प्लस 4 हो रहे हैं अब आप इसकी नम्बरिंग लगा दो किसकी पूछ़ई है लाइट की पूछवई है light की numbering क्याएगी light की numbering आएगी आपकी 12 9 यह आएगा 7 पे 8 पे 20 अब plus 4 कर दो 12 और 4 16 पे आएगा P 9 और 4 13 तेरा पे आएगा M 7 और 4 11 पे आएगा K 8 और 4 12 पे आएगा L और 20 और 4 24 पे आएगा आएगा आपका sorry X आएगा न तो यह आपका answer उसी time निकल आएगा कहने का मतलब numbering लगाओ numbering से आपका हर एक question निकलेगा तो यह थी आपके example के साथ अब इसी के related हम सारे question practice as a practice और आपको अलग-लग method से निकलने वाले question करवाएगी ठीक है तो चली शुरू करते हैं विराज की questions याद रखना पहली अप्रोच आपकी जो है वो किसी के उपर रहनी चाहिए पहली अप्रोच आपकी बिल्कुल अपने माइंड के उपर बिना लिखे इसको देखना है कि question कर सकते है चली है question number second water is written as if water is written as question number one ये है water को और ये लिखते हैं तो बताओ rain को कह लिखेंगे question number one आपका ये हो गया साथ साथ लिखते हैं आ question number three है आपका if quote is written as then pen will be written as question number four है आपका happiness is written as अपका आपका एफ़र प्रृबाँ आपका को आपका है why doesn't create the इसके दो निकाल लें आपने ठीक हैं तो यह आपके तीन कोशन होगा करने का त्रीक आपको क्या रहेगा पहले आपने सोचने में तरीका कुन कुन सा लग सकता है पहले आप यह देखोगी लैटर्स को आपको plus minus कर सकता है letters के plus minus हो सकते है letters के opposites हो सकते है letters के pair को आगे बिछी numbering बढ़ा के लिख सकता है इस तरह से आपने सोचना है अगर सोचके हो रहा है ठीक है नहीं हो रहा है तो आप क्या करोगे numbering लगाओगे ठीक है बस ही आपका method है तो जैसे question number first देखो आपका question number second I think question number second में है आपका water को हम लिखते हैं A, E, X, I, V तो बताओ rain को क्या लिखेंगे सबसे बहले W, X, Y, Z A, 3 छोड़के A लिखा बिना हम करें इस तरह से करेंगे A, B, C, D 3 छोड़के E लिखा हमें पता से लिखा कि क्या हो रहा है 3 छोड़के 4 लिख रहा है अगर हम numbering के बाद करें तो यह आएगा 23 पे और 11 एक पे 23 और 4 27 होते हैं तो एक पे आगया यहां पे आएगा आपका 1 और 4 5 आगया ने 4 चार अगया सेम ऐसे कोशन जैसे हमने तो इस तरह से इसका रेंगा पताओ रेंगा क्या हैगा रेंगा 18 और 4 कितनी होते हैं 20 V आगया 1 और 4 कितनी होते हैं 5 E आगया 9 और 4 13 होते हैं M हो गया N 14 और 4 18 यानि की आपका R हो गया ठीक है इस तरह से आपके कोशन्स होंगे आगे कोशन नमबर 3 देखो इसमें देखो पहले आपने लगाए नम्बरिंग नम्बरिंग से तो काफी सारे आगया आगया बढ़ रहे हैं फिर आप क्या करोगे आपने देखा कि ये जो बर्ड्स हैं ये इसके क्या हैं ओपॉजिट्स ओपॉजिट्स भी मैंने आपको करवाए हूँ है बेसिक में करवाए थे ओपॉजिट्स जिसमें आपको 13 बर्ड बताएके उन्ही को देखके आपके ओपॉजिट्स हो जाते हैं जैसे C को ओपॉजिट्स क्या होता है Corex X आगे इसका O को ओपॉजिट्स क्या होता है Love L आगया A को ओपॉजिट्स क्या होता है Z Azad T को ओपॉजिट्स GT Road यानि की G पता चल गया सामने से दिख रहे है इसके क्या है ओपॉजिट्स है तो ओपॉजिट्स है तो इसका क्या है तो यह आपका अंसर के वी एम जी अब नेक्स कोशन देखो अपने देखा अगर तो आप से निकल रहा है नहीं निकल रहा तो आप क्या करोगे नंबरिंग लगा होगे आठ एक, सोला, सोला, नो, चोदा और पांच इतनी नंबरिंग आपकी तेज होने चाहिए कि आप देखे इसके नंबरिंग लगास को इसके लैटर को देखे ऐसा तो 19 पे 19 पे अब इसकी नंबरिंग लगा दो चार, तेज, आइज, आइधिंग, एक, दो, तीन, चार, पांच चीज, साथ, आठ, नो, एक, दो, तीन, चार, पांच, चीज, साथ, दो चीज़े मैंने लिखी, कौन-कौन सी थी वो, एक सिगांट, हाँ, इसकी और इसकी नहीं लिखे न, यहाँ पे बीच में देख लो, इसकी बीच में क्या क्या आएगा, यहाँ पे नीचे लिख रहूं, ठीक है, यहाँ पे आएगा आएगा आपका, ज हाइगा आएगा आएगा अ, पिर आगे ओ ओ है, ठीक है, अब देखो, यहाँ पे है इसका 12, यहाँ पर यहाँ पर 10 आथा, यहां पर 15, यहां पर 15, आप देखो, नम्रें को लगाऊगे, सामने से सब कुछी दिख दिाए आएगा, आपको कि क्या है? 8 में से 4 minus किए, 4 आगे 1 में से 4 minus किए 23-4 किंए 27 होते हैं 27 पर 1 अल्डी साइट से भी आ प्लस कर सकते हो यहां पे 16 and 4 minus करेंगे 12 16 में से 4 minus करें 12 फिर उसके बाद 9 में से 4 minus किए 5 14 में से 4 minus किए 10 5 में से 10, 4 minus किए 1 पता चल गया है क्या हूँ है? इस बार इस बार वह आपका 4-4- अब यहां पर हम सेड़ का 4-4- करेंगे. 19 में से 4 गे तो आपका कितना है? 15 बिआता है ओ. उसके बाद एक में से 4- करेगा तो कितना हैगा? यहां पर किया भी था, यहां पर 20 आएगा, यानि कि W आएगा. उसके बाद D में से 4 माइनस करें तो 0 आता है 4 में से 4 तो Z आजाएगा 0 पे यहां पे 18 में से 4 गे 14 आएगा N आएगा U 21 में से 4 17 याने कि Q आएगा 4 में से 4 याने कि Z आएगा 5 में से 4 A आएगा 12 में से 4 H आएगा Y में से 4 याने कि 25 में से 4 गे 21 जाने की यू आएगा तो यह रहा इस question का answer ठीक है यह तो थे थोड़े से easy वाले लेकिन आपको करने किस तरह से वो आपको idea मिल गया हर एक question आपका अलग डग types होगा आपके थोड़ा सा आपको पता चलेगा कि question किस तरह से बनते हैं ठीक है क्योंकि questions जो है वो यह तो handy है कि बार-बार हम learn करेंगे question इसी में से आजएंगे ऐसा कुछ नहीं होगा reasoning में क्या होता है कि आपको अलग-अलग type के question बता जाते हैं आपको इन types के उसे familiar करवाय जाता है कि आपको questions किस तरह से पूछे जा सकते हैं आपके mind को इस तरह से आप सोच सकते हैं कि आपके mind को खोला जाता है ठीक है तो आगे next question देखते हैं question 4 थक होगे अब question 5 देखा आज का question 5 है if flower is equal यह रिखते हैं if freezinging is equal to question number 5 if reasoning is equal to i,v,z,h,l,m,r,m,r,t then मुझे बताओ हिस्टरी का क्या हैगा policy का क्या हैगा और आपका economic का क्या हैगा ठीक हैं question देखते हैं आपको पता चलना चाहिए किस तरह से आएगा reasoning है किस तरह से opposites लिखे हूँ है सामने से देख गया सबी के letters का आपके opposites हैं जैसे r का opposite i v का opposite e उसके बाद z का opposite a तो इसी तरह से इनके भी क्या क्या जाएंगे history का क्या है history का आएगा आएगा आपका s, i का r, s का क्या आएगा फिरसे s का आएगा h, t का b, o, r, t r का आएगा a और, y का क्या आएगा b उसी तरह से polity क्या आएगा p क्या का क्या आएगा k, o क्या अएगा l, l क्या आएगा o, i का r, t क्या ती रेंगा g और, y का b economics का क्या आएगा v, x, l, m, l, फिर उसके बाद n, x, और h यह आएगा इसकी answers ठीक है आगे next question चली next question question number 6 question number 6 है आपका if mosquito is written as if mosquito is written as L-G-R-F-J L-G-R-F-J and उसके वाद H-L-N H-L-N then in the same language grasshopper will be written as grasshopper will be written as and vernacular is written as grasshopper किस तरह से लिखा जाएगा और vernacular किस तरह से लिखा जाएगा सोचिए किस तरह से निकल सकता है क्या कुछ plus minus क्या कुछ opposites I hope सभी से थोड़ा सा idea लग गया होगा कि क्या है इसमें आप देखोगे कि इसके लास्ट पहले वाले को opposite है इसका पीच्छी वाला इसके साथ opposite है ठीक है कहने का क्या मतलूँगा कि इस साइट से last उस साइट से first इस साइट से first उस साइट से last क्या है इसके opposites तो अब बताओ grasshoppers का क्या आएगा फड़ा फड़ से बताओ इसका क्योंकि numbering आपने पहले से याद क्यों यह है GT road T आएगा R का Indian Railway इसके बाद H H S L फिर उसके बाद K V and I यह आ गया Vernacular का क्या आएगा E V I M Z X यह F आएगा L का O Z और I ठीक है जो बच्चे इस वीडियो को पहली बाद देख रहे हैं पिछे आपने लेक्सर नहीं पड़े उनसे आपसे यह suggestion है कि अगर आपने यह वाले question फटा-फट से और जल्दी से करने है तो आपको क्या करना होगा पहले आपको basic class इसकी पड़नी ही होगी ठीक है यह आपके लिए suggestion है question number 6 होगा है क्योंकि अगर आपने basic पड़ाना तो यह कुछ भी नहीं है आपको बीना देखे इसको ठीक है बीना कोई time-based की आप अगर से question निकाल सकते हो numbering के साथ ठीक है आगे question number 7 देखो if government is written as यह कोछ न अच्छे वाला ठीक है if government is written as kk az j kk a j j kk az j then उसके बाद v a q p r v a q p r then what will the code for responsible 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 responsibles ठीक है if government is written as this one तो बताओ responsible क्या होगा यह कोछन अच्छे वाला है एक मिनिट का आपको टाइम में लेगा फड़ा वर्चे करके बता दो ठीक है फिर मैं आपको बताता हूँ औरी बता भाँ कि में का आपको बताके बता है जाँ तो पाटे बता है 누सके इंशने आपको的". We got a अगर नहीं निकला तो आपको भी कुछ सीखने को मिलेगा कि कोश्चन और भी किस तरह से पुट हो सकते हैं ठीक हैं तो देखो इसको मैं उपर वाला में टाके यहां पर साल्व करने लगाऊं यहां पर देखो फ़ार एक्सप्र यहां पर गुव्मेंट को क्या लिखा हो था इसको मैं उपर लिखने लगाँ क्या लिखा हो था के के एजट जे वी ए क्यू पी आर ठीक है इसमें जो लॉजिक था वो क्या था कि आपके इस तरह से पेर को उपोजिट करके उनके उपोजिट्स लिखे हुए थे ठीक है एक सेगेंट कुछ रहा गयो अच्छा पहलो उपोजिट करके दैन उसके बाद इसके नम्रें गागे इतने किस तरह से था 11 11 1 26 10 22 1 यहां पर आगा 17 16 और then 18 यहां पर क्या था 7 15 22 5 18 14 13 5 14 और 20 अब देखो नम्रें के लगाई सामने से दिख रहा होगा आपको पहले में क्या हुआ पेर को क्रास करके क्या हुआ माइनस यहां पर प्लस मिल गया यहां पर देखो 15 7 4 11 15 में से 4 गे 11 ठेक है पहले ही आया कि पहले को प्लस किया लेकिन ओपोजिट के क्रास के साथ फिर दूसरे को माइनस किया ओपोजिट के क्रास के साथ यह पेर बन गया दूसरा पेर देखो पहले भी 22 और 4 26 हो गया, यहां पे 5 में से 4 माइनस के 1, कहने का क्या मतलब, माइनस 4 प्लस 4 हो रहा है, बट किस तरह से हो रहा है, ओपुजिट्स के पेर को क्रॉस करके, पता चल गया, अब हमने निकालना है किसका, रिस्पोंसिवल का, तो रिस्पोंसिवल का, यहां पे देखो पहले, प्लस 4 यहां पे आएगा, फिर माइनस 4 यहां पे, 18 और 4 कितने होगे, 22 यानि की V आएगा, 5 में से 4 गे 1, 1 एक पे आएगा A, इसी तरह से, S का 4 प्लस करेंगे, 19 और 4, 23 W आएगा, P में से 4 माइनस करेंगे, तो कितना आएगा, 16 में से 4 माइनस, 12 यानि की L आएगा, इस तरह से करेंगे, 15 और 4, 19 यानि की, S आएगा, 14 में से 4 गे 10, यानि की J आएगा, कहां से, यहां तक होगे, अब हम इसका करेंगे, S का 4 प्लस किये, 1904 तेइस W आया, 9 में से 4 गे E आया, यहां से, B में से 4 प्लस किये, F आया, L में से 4 किये, 18 में से 4, सोरी, 12 में से 4, 8 यानि की H आया, अब इसको भी प्लस करेंगे, 5 और 4, 9 यानि की E, आई आएगा, 1904 तेइस यानि की W आएगा, पता चलगा है, Hope सभी को पता चल गया हुँए था, कि क्या था यहां पे, पहले में माइनस 4 किये हुआ है, दूसरे में 4 किये हुआ है, लेकिन opposite किसके, पेर्स के cross करके, यानि opposite करके, यहां पे O के यहां पे इदर चल गया, J की का यहां पे चल गया, अगर के comment section में बताना है ठीक है अगर आपको पता चल गया अगर नहीं बता चला है तो next video में आपको अच्छे से बता दूंगा ठीक है तो चली next question देखते है next question है if flower is written as if flower is written as O-U-D-L-I-V O-U-D-L-I-V ठीक है है हाँ ठीक है O-U-D-L-I-V यह आपका code है तो बताओ orange का क्या आएगा ठीक है इसको देखो अच्छे से कि अगर flower का this one है तो ओरेंज का क्या आएगा I hope सभी से निकल भी क्या होगा कर ने निकला तो देखो क्या था यहां पे पेर को देखो पहले F का opposite U L का opposite O क्या हुआ यहां पे भी यहां पे उपर लेक्के बतारो आपको यहां पे लिका हुआ था O-U-D-L-I-N यही था अब देखो किस तरह से था sorry V था यहां न अब देखो L कॉपोजिट O F कॉपोजिट U D कॉपोजिट W L कॉपोजिट O I कॉपोजिट R और V कॉपोजिट E कहांड़े का उनकल पेर में उसके opposites लिखे हुए थे अब यहां पे भी देखो O R कॉपोजिट I L कॉपोजिट O A कॉपोजिट Z N कॉपोजिट M G का T E कॉपोजिट क्या आएगा E कॉपोजिट V और G का T यहां पे Z यहां पे का है E कॉपोजिट V तो यह आएगा आपका answer Orange का So guys यह थी आपकी Type 3 के उपर questions आज हम यहीं तक रखते हैं Next class में हम इसके और भी थोड़ से coaching अगर मिलते हैं अच्छे वाली वो भी हम करेंगे ठीक हैं तो उसके आगे हम बढ़ेंगे इसके अलग और भी जिस टाइप के यह coding decoding होते हैं ठीक हैं तो मिलते हैं आपको next class में तब तक के लिए Bye Bye, Take Care and God Bless You